हेलो एवरीवन, मैं मनीषा चौहान और हमारे यूट्यूब चैनल एग्रीकल्चर वाला में आपका स्वागत है। तो हम पढ़ रहे थे एक्सटेंशन। एक्सटेंशन में जो बेसिक सी चीज़ें होती है वो सारी चीज़ें हमने कवर कर ली थी और मैं ये उम्मीद करूँगी कि जो मैंने समझाया वो आपको समझ में आया होगा। और आज हम एक्सटेंशन से रिलेटेड जो भी प्रोग्राम्स हैं या जो भी स्कीम्स हैं वो सारे टॉपिक्स को कवर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला अपन देखेंगे प्री इंडिपेंडेंस प्रोग्राम, मतलब स्वतंत्रता के पहले जो प्रोग्राम्स स्टार्ट हुए थे वो कौन-कौन से हैं, तो उनको प्री इंडिपेंडेंट प्रोग्राम में कंसिडर किया है। तो फर्स्ट अपना है श्री निकेतन। फर्स्ट प्रोग्राम कौन सा है? श्री निकेतन। कब स्टार्ट हुआ था? 1920 में। श्री निकेतन कब शुरू हुआ था? 1920 में। किसके द्वारा शुरू किया गया था? रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा। और प्लेस कौन सी थी, कहाँ से स्टार्ट किया गया था? तो ये श्री निकेतन, कलकत्ता, वेस्ट बंगाल। इसलिए इस प्रोग्राम का नाम भी क्या रखा है? श्री निकेतन। तो श्री निकेतन जो प्रोग्राम है वो कब स्टार्ट हुआ था? 1920 में। किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था? रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा। कहाँ पर स्टार्ट किया गया था? तो श्री निकेतन, कलकत्ता, वेस्ट बंगाल में। अब इसके, इसका स्टार्ट करने का एम क्या था? तो क्या है? To help the rural people in establishing cottage industry. जो रूरल पीपल है उनकी हेल्प करना, किसमें? कॉटेज इंडस्ट्री इस्टेब्लिश करने में। To inspire the people to follow new technology, लोगों को इंस्पायर करना न्यू टेक्नोलॉजी अडॉप्ट करने के लिए। Development of dairy farming, dairy farming का डेवलपमेंट करवाना। To create the feeling of cooperation, तो कोऑपरेशन की जो फीलिंग होती है उसको क्रिएट करना। तो ये क्या है, इसके फंक्शन है। हालांकि एग्जाम में ये जो फंक्शंस हैं इससे रिगार्डिंग ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं मिलते हैं, बट मेजर क्वेश्चन कौन सा पार्ट कवर करता है? ये वाला कि कौन सा प्रोग्राम कब स्टार्ट हुआ, स्पेशली ये कि कब कौन से सन में कौन सा प्रोग्राम स्टार्ट किया। और कई बार ये भी पूछ लेते हैं कि किसके द्वारा स्टार्ट किया गया, तो आप ये चीज़ ज़रूर याद रखिएगा। ये फंक्शन अगर याद नहीं है तो चल जाएगा, बट ये चीज़ आपको याद ही करना पड़ेगा। नेक्स्ट अपना है गुड़गांव प्रोजेक्ट। गुड़गांव प्रोजेक्ट भी कब शुरू हुआ था? 1920 में। किसने स्टार्ट किया था गुड़गांव प्रोजेक्ट? एफ एल ब्राइनी के द्वारा स्टार्ट किया गया था। और कहाँ पर शुरू हुआ था? गुड़गांव में। ठीक, तो सेकंड क्या है अपना गुड़गांव प्रोजेक्ट 1920 में शुरू हुआ था, एफ एल ब्राइनी के द्वारा शुरू किया गया था। और जगह कौन सी थी? गुड़गांव। अब इसके फंक्शन क्या है? To increase the crop production, crop production को इंक्रीज करना। टू कंट्रोल एक्स्ट्रा एक्सपेंडिचर, जो एक्स्ट्रा एक्सपेंडिचर जो एक्स्ट्रा खर्च है उस पर कंट्रोल करना। And to improve the health, health को भी इम्प्रूव करना। To development the feeling of women education, women education जो है उसका डेवलपमेंट करना।
ये किसके फ़ंक्शन है? गुड़गांव प्रोजेक्ट के। कब शुरू हुआ था? 1920 में। किसके द्वारा शुरू हुआ था? एफ एल ब्राइनी के द्वारा। नेक्स्ट है अपना मार्थंडम। मार्थंडम जो है, मार्थंडम कब स्टार्ट हुआ था? 1921 में। किसने शुरू किया था? डॉक्टर स्पेंसर हेच ने। और प्लेस मार्थंडम। मेजर जो प्रोजेक्ट जो रहते हैं वो उनकी प्लेस के हिसाब से ही होते हैं मेजरली, वैसे देखा जाए तो। तो मार्थंडम 1921 में स्टार्ट हुआ था, डॉक्टर स्पेंसर हेच ने स्टार्ट किया था। प्लेस अपने मार्थंडम में शुरू हुआ था, जो कि कहाँ है? तमिलनाडु में। और इसके फंक्शन क्या है? To develop the feeling of self, self reliance amongst the rural people. ठीक है, सेल्फ रिलायंस की फीलिंग को डेवलप करना रूरल पीपल की। To improve the spirit of cooperation and self respect, cooperation और सेल्फ रिस्पेक्ट की स्पिरिट को इम्प्रूव करना। To bring the desirable change in attitude of rural people, rural people के एटीट्यूड में डिजायरेबल चेंज लाना। ये मार्थंडम प्रोजेक्ट के फंक्शन, मार्थंडम प्रोजेक्ट के फंक्शन है। नेक्स्ट है फिरका। फिरका, फिरका कब शुरू हुआ था? 1946 में। किसके द्वारा शुरू किया गया था? मद्रास गवर्नमेंट के द्वारा। कहाँ पर? मद्रास में। अब इसको फिरका को याद रखने की, आज़ादी के पहले लोगों का दिमाग फिरक गया था, क्योंकि 1947 में हमें आज़ादी मिली थी। उसके जब कोई चीज़ मिलने वाली थी उसके पहले कैसे पागल टाइप हो जाते। तो 19, ये ट्रिक है केवल याद रखने की। तो 1947 में हमें आज़ादी मिली, जस्ट उसके एक साल पहले दिमाग क्या हो गया था? फिरक गया था। तो इसलिए फिरका कब शुरू हुआ था? 1946 में। किसने स्टार्ट किया था? मद्रास गवर्नमेंट ने। कहाँ पर? मद्रास, तमिलनाडु। और ये क्या था? All round development of rural people, जो ग्रामीण क्षेत्र के जो लोग हैं उनका ऑल ओवर डेवलपमेंट करना। To develop the means of drinking water and communication, drinking water and communication का डेवलपमेंट करना। To develop the committees of panchayat and cooperatives, panchayat और कोऑपरेटिव्स कमिटीज़ का डेवलपमेंट करना, मतलब ऑल ओवर डेवलपमेंट करना रूरल पीपल का। किसका एम था ये? फिरका डेवलपमेंट का। कब स्टार्ट हुआ था? 1946 में मद्रास गवर्नमेंट के द्वारा मद्रास में शुरू किया गया था। नेक्स्ट अपना पोस्ट इंडिपेंडेंस प्रोग्राम। अभी अपन ने जो पढ़े वो क्या है? प्री इंडिपेंडेंट, बट अब अपन क्या पढ़ेंगे? पोस्ट इंडिपेंडेंट, स्वतंत्रता के बाद के जो प्रोग्राम्स हैं। तो अपना उसमें क्या है? First Etawah pilot project. Etawah pilot project जो है वो 1948 में स्टार्ट हुआ था महेवा डिस्ट्रिक्ट, महेवा इटावा डिस्ट्रिक्ट में। कहाँ? यूपी। तो 1940, तो 1948 में महेवा इटावा डिस्ट्रिक्ट यूपी में अल्बर्ट मेयर के द्वारा इटावा पायलट प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया था। इसमें इनिशियली कितने विलेजेस लिए थे? 64 विलेजेस लिए थे। Also called average district plan. Etawah pilot project को दूसरे और क्या नाम से जानते हैं? एवरेज डिस्ट्रिक्ट प्लान के नाम से। ठीक, पायलट मीन्स क्या होता है? Doing a thing in a particular area. Particular area में जो चीज़ें की जाती है वो पायलट कहलाता है। The pilot is, the this project is called pilot project because community development programme has been initiated और launched in India due to success of Etawah project. तो जब इटावा पायलट प्रोजेक्ट जो स्टार्ट किया गया था, तो स्टार्ट और लॉन्च किया गया था इंडिया में किसके, सॉरी जो कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम है वो लॉन्च किया गया था इटावा पायलट प्रोजेक्ट की सक्सेस के बाद। मेन तो अपने को क्या याद रखना है, इटावा पायलट प्रोजेक्ट कब स्टार्ट हुआ था? 1948 में महेवा इटावा डिस्ट्रिक्ट यूपी से शुरू किया गया था। किसने स्टार्ट किया था? लीडरशिप किसने की थी? अल्बर्ट मेयर की लीडरशिप में, अल्बर्ट मेयर के नेतृत्व में। और इसको, इसका दूसरा नाम क्या है? Average district plan. नेक्स्ट है अपना नीलोखेड़ी एक्सपेरिमेंट। नीलोखेड़ी एक्सपेरिमेंट कब शुरू हुआ था? ये भी 1948 में स्टार्ट हुआ था। किस, किसने स्टार्ट किया था? एस के डे ने। एस के डे ने नीलोखेड़ी एक्सपेरिमेंट शुरू किया था। कहाँ से? कुरुक्षेत्र हरियाणा से। और इसके फंक्शन क्या है? To self independent in all the fields of life. सारी जो लाइफ की जो भी फील्ड्स है उसमें सेल्फ इंडिपेंडेंट बनाना। To arrange for professional training and provide occupation for the people on the basis of their experience. तो क्या है, लोग, जो लोग हैं उनके लिए प्रोफेशनल ट्रेनिंग अरेंज कराना और उनको ऑक्यूपेशन प्रोवाइड कराना, जॉब वगैरह देना, काम देना, और लोगों किस बेस पे, उनके एक्सपीरियंस के बेस पर। To eliminate the middle man system, और जो मिडिल मैन सिस्टम है उसको क्या कर देना, एलिमिनेट कर देना। नेक्स्ट है अपना सर्वोदय। अब आचार्य विनोबा भावे जो थे उन्होंने तीन प्रोग्राम्स स्टार्ट किए थे। कौन कौन से? सर्वोदया, भूदान, ग्रामदान। कौन कौन सा? First one is Sarvodaya, second one is Bhoodan, third one is Gramdan. अब जो सर्वोदया वो कब स्टार्ट हुआ था? 1950 में। भूदान 1951 में एंड ग्रामदान 1952 में। इसकी शॉर्ट ट्रिक क्या है? S B G, S B G, सब जी। ठीक, तो ट्रिक क्या है? सब जी। सब जी मतलब एस मतलब सर्वोदया, बी मतलब भूदान, जी मतलब ग्रामदान। 1950, 19।
1951, 1952, ये तीनों प्रोजेक्ट किसके द्वारा स्टार्ट किए गए हैं? आचार्य विनोबा भावे के द्वारा शुरू किए गए थे। अब अपन देखेंगे वेरियस एक्सटेंशन और एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम जो आईसीआर के द्वारा या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा लॉन्च किए गए हैं, वो सारे प्रोग्राम्स को अपन देखेंगे। फर्स्ट क्या है अपना? आई ए डी पी। क्या है? आई ए डी पी। तो इसका फुल फॉर्म क्या है? इंटेंसिव एग्रीकल्चरल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम और also known as package programme. इसको क्या बोलते हैं? पैकेज प्रोग्राम भी कहा जाता है। कब स्टार्ट हुआ था? 1960 में। इसका टारगेट क्या था? District with high potential to increase yield. District की जो यील्ड है उसको इंक्रीज करना इसका एम था या टारगेट था। अब इससे क्या होता है, क्वेश्चंस किस टाइप के आएंगे, या तो ये पूछेंगे कि जैसे I A D P intensive agricultural district programme कब लॉन्च हुआ था? 1960 में। या फिर I A D P is also known as, तो उसे पैकेज प्रोग्राम भी कहा जाता है। या फिर आई ए डी पी का फुल फॉर्म क्या होता है, और फुल फॉर्म इतने कंफ्यूजिंग देंगे, देंगे intensive agriculture district programme, intensive agricultural district programme, intensive average district programme या नन ऑफ दीज, इस टाइप के। तो सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन पता है किसमें होता है? एग्रीकल्चर है या एग्रीकल्चरल है। तो ये चीज़ ध्यान रखना कि कहाँ पर एग्रीकल्चर आ रहा है और कहाँ पर एग्रीकल्चरल आ रहा है। ये चीज़ सबसे ज़्यादा याद रखना, क्योंकि यही चीज़ कंफ्यूज करती है कि एग्रीकल्चर था या एग्रीकल्चरल था, और ऑप्शन में दोनों ही मिलते हैं, एग्रीकल्चर वाला भी रहेगा एग्रीकल्चरल वाला भी रहेगा। तो जब आप याद करोगे ना तो ये बहुत ध्यान से याद करना कि एग्रीकल्चर है या एग्रीकल्चरल है, और ऐसे दिया रहता शॉर्ट फॉर्म I A D P. तो इंटेंसिव एग्रीकल्चरल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम, जिसे पैकेज प्रोग्राम भी कहते हैं, 1960 में स्टार्ट हुआ था और क्या था, डिस्ट्रिक्ट की यील्ड को इंक्रीज करना इसका टारगेट था। नेक्स्ट सेकंड अपना कौन सा प्रोग्राम है? आप आई ए ए पी। नेक्स्ट क्या है? आई ए ए पी। इसका क्या है? इंटेंसिव एग्रीकल्चरल एरिया प्रोग्राम। यहाँ पर भी एग्रीकल्चरल है, यहाँ पर भी एग्रीकल्चरल ही है, बस चेंज क्या हुआ, यहाँ डिस्ट्रिक्ट आ गया, यहाँ एरिया आ गया। तो इंटेंसिव एग्रीकल्चरल एरिया प्रोग्राम, और ये कब शुरू हुआ था? 1964 से 65 में। I A A P intensive agricultural area programme, जो कि कब शुरू हुआ था? 1964 से 1965 में। और इसका टारगेट क्या था? Extend the benefits of improved technology in agriculture. तो एग्रीकल्चर में इम्प्रूव्ड जो, इम्प्रूव्ड जो टेक्नोलॉजीज होती उसको एक्सटेंड करना।
In large area at least cost and reduced staff strength. तो लार्ज एरिया में जो टेक्नोलॉजीज है उनको इम्प्रूव करना कम लागत में और स्टाफ को भी कम करना। नेक्स्ट है अपना C A D P, C A D, C A D P. C A D P का फुल फॉर्म क्या है? कमांड हम्म, सी ए डी पी का फुल फॉर्म क्या है? Command area development programme. C A D P का फुल फॉर्म क्या है? कमांड एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम, जो कि कब शुरू हुआ था? 1974 में स्टार्ट किया गया था। कौन सा? C A D P, command area development programme. Next अपना कौन सा प्रोग्राम है? एच वाई बी पी। इससे तो आप, इसको तो आप सभी लोग जानते होंगे, ग्रीन रिवॉल्यूशन सब जानते ही होंगे। तो ये क्या है? H Y B P, high yielding variety programme. कब स्टार्ट हुआ था? 1966 से 1967 में। इसका एम क्या था? To attain, attaining self sufficiency in food through high yielding varieties combined with the application of high analysis and balanced fertilizer, irrigation, plant protection, improved implements etcetera. तो बैलेंस्ड फर्टिलाइजर का यूज़ करना, इरिगेशन का यूज़ करना, प्लांट प्रोटेक्शन का यूज़ करना, और सबसे बड़ी बात हाई यील्डिंग वेराइटीज़ को लगाना, जिससे कि फूड की जो कमी है उसको फुलफिल किया जा सके। इसका मेन एम था किसका? High yielding variety programme H Y B P. कब स्टार्ट हुआ था? 1966 से 1967 में। नेक्स्ट है D P A P. D P A P का full form D P A P. D P A P का फुल फॉर्म क्या है? Drought prone area programme. D P A P drought prone area programme कब स्टार्ट हुआ था? 1973 से 1974 में D P A P start हुआ था। नेक्स्ट अपना है institute village linkage programme, I V L P. क्या? I V L P, institution village linkage programme, जो कि कब स्टार्ट हुआ था? 1995 से 1996 में। नेक्स्ट क्या है अपना? आत्मा। अभी वैकेंसीज भी निकली हुई है आत्मा की, ATM और BTM, agriculture technology manager, block technology manager. तो आत्मा एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी मैनेजमेंट एजेंसी कब स्टार्ट हुआ था? 2005 से 2006 में। और ATMA is registered responsible for technology dissemination at district level, कि जो टेक्नोलॉजीज है उसका प्रचार प्रसार करने के लिए क्या है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे आत्मा।
Agriculture technology management agency. अब यहाँ पर कई बार क्वेश्चन में पता है एग्रीकल्चर की जगह एग्रीकल्चरल डाल देंगे और कुछ अपन अपने में से ही कुछ लोग वहाँ एग्रीकल्चर एग्रीकल्चरल वाला टिक करके आ जाएंगे जो कि रॉन्ग होगा। तो आपको ये याद रखना है कि क्या है यहाँ agriculture, agriculture technology management agency आत्मा, जो कि 2005 2006 में स्टार्ट हुई थी। नेक्स्ट है अपना ट्राइसेम। क्या है? ट्राइसेम, ट्राइसेम, ट्राइसेम का फुल फॉर्म क्या है? ट्रेनिंग, ट्राइसेम का फुल फॉर्म क्या है? Training of rural youth for self employment, training of rural youth for self employment, जो कि कब स्टार्ट हुआ था? 1979 में स्टार्ट हुआ था। इसके फंक्शन, इसका फंक्शन क्या है? To provide technical skill, to provide technical skill to the rural youth from the families below poverty line to enable them to take up self employment in the broad field of agriculture and allied activities, industries, services and business enterprises. तो ट्राइसेम का फंक्शन क्या है? टेक्निकल स्किल प्रोवाइड कराना रूरल यूथ को, उनकी फैमिलीज़ को जो बिलो पॉवर्टी लाइन है, और उनको सेल्फ एम्प्लॉयमेंट भी प्रोवाइड कराना। नेक्स्ट है अपना I R D P. Next क्या है? I R D P. कब स्टार्ट हुआ था? I R D P 1980 में। I R D P का फुल फॉर्म क्या है? Integrated rural development programme. I R, I R D P, I R D P का फुल फॉर्म क्या है? Integrated, integrated rural, integrated rural development programme, integrated rural development programme जब, जो कि कब शुरू हुआ था? 1980 में। इसके ऑब्जेक्टिव क्या है? The objective of integrated, the objective of integrated rural development programme is to help families who lives below the poverty line to enhance their state of living and to empower the poor by helping them develop at every level. IRDP integrated rural development programme जो कि उन्नीस सौ अस्सी, 1980 में शुरू हुआ था और इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? रूरल का ऑल ओवर डेवलपमेंट करना, उनकी फैमिलीज़ का हेल्प करना जो कि बिलो पॉवर्टी लाइन है।
और उनकी जो लिविंग है उसको इम्प्रूव करना और उनका पुअर पीपल्स का डेवलपमेंट करना। नेक्स्ट है अपना I A E P, sorry N A E P, N A N A E P, इसका क्या है? National agriculture extension project, N A E P, national national agriculture extension project कब स्टार्ट हुआ था? 1982 से एट्टी, 1983 में शुरू हुआ था। क्या? National agriculture extension project 1982 से 1983 में स्टार्ट हुआ था। इसका एम क्या था? To strengthen the recognised agricultural extension system. ठीक, नेक्स्ट है अपना नाटप। नाटप means national agricultural technology project. नाटप का क्या है? नेशनल एग्रीकल्चरल टेक्नोलॉजी प्रोजेक्ट, जो कि कब स्टार्ट हुआ था? 1998 में नाटप स्टार्ट हुआ था। इसका एम क्या था? To improve technology to contribute towards key national objectives, example food security, economic growth and equity. Next अपना नेशनल एग्रीकल्चरल इनोवेशन प्रोजेक्ट। यहाँ क्या था? टेक्नोलॉजी। तो टेक्नोलॉजी वाला कब आया था? 1998 में। और इनोवेशन की बात करें, national agricultural innovation project N A I P, तो वो कब आया था? 2006 में। National, national innovations on climate resilient agriculture, NICRA. क्या? NICRA, N I C R A, NICRA. NICRA कब आया था? 2011 में। निकरा कब आया था? 2011 में। और निकरा का फुल फॉर्म क्या है? National innovations on climate resilient agriculture. तो इसका फंक्शन क्या है? To demonstrate, to demonstrate site specific technology, to demonstrate site specific technology packages on farmers field for adapting to current climate risk. ठीक, तो डेमोन्स्ट्रेट करना टेक्नोलॉजी से फार्मर्स को ताकि वो करंट क्लाइमेट की जो रिस्क है उसको अडेप्ट कर सके। To enhance the capacity of scientist and other stakeholders in climate resilient.
तो क्या है NICRA, national agriculture, national, national innovations on climate resilient agriculture. NICRA का फुल फॉर्म कब स्टार्ट हुआ था? 2011 में। नेक्स्ट है मेरा गांव मेरा गौरव, जो कि कब स्टार्ट हुआ था? 2015 में। To promote the direct interface of scientist with the farmers to accelerate the lab to land process. तो क्या है, फार्मर, फार्मर्स का डायरेक्ट साइंटिस्ट से इंटरफेस कराना, उसको प्रमोट करना। क्या है मेरा गांव मेरा गौरव, जो कि 2015 में स्टार्ट हुआ था। नेक्स्ट है अपना soil health card. Soil health card कब स्टार्ट हुआ था? 2015 में। और ये क्या, इसके फंक्शन क्या है? To diagnose soil fertility related constraint with standardised procedures. और जब आप आर ई ओ बनोगे तो आपको मेजर इस पर वर्क करना पड़ेगा सॉइल हेल्थ कार्ड पर। तो ये क्या है, सॉइल हेल्थ कार्ड जो स्कीम है, इसमें क्या है कि फार्मर्स के जो सॉइल रहती है फील्ड की, उसका, उसको आगे लैब में भेजना, उसकी फर्टिलिटी का एनालिसिस करने के लिए, और फिर उसका वहाँ से लैब से कार्ड बन के आता है फार्मर का, ताकि उन्हें पता चले कि उनके जो, अ, लैंड है उसमें किस चीज़ की कमी है, किस चीज़ की अधिकता है और क्या चीज़ उन्हें खाद के रूप में देना चाहिए। नेक्स्ट है अपना राष्ट्रीय कृषि विकास योजना, आर के, आर के वी वाई, राष्ट्रीय कृषि विकास योजना, जो कि कब शुरू हुआ था? 2007 में राष्ट्रीय कृषि विकास योजना स्टार्ट हुआ था। To maximise return to the farmers in agriculture and allied stores, maximum returns farmer को प्रोवाइड कराना एग्रीकल्चर और एलाइड सेक्टर्स में। To intense, to incentivize the state so as to increase public investment in agriculture and allied sector. तो जो लोग हैं, अदर जो पीपल है, उनका एग्रीकल्चर में और एलाइड सेक्टर्स में इन्वेस्टमेंट को इंक्रीज कराना। किसका है ये? एम आर के वी वाई, राष्ट्रीय कृषि विकास योजना, जो कि कब स्टार्ट हुई थी? 2007 में। नेक्स्ट है अपना training and visit. Training and visit जो है वो कब स्टार्ट हुआ था? 1973 में। और ये किसने, ये जो है ट्रेनिंग एंड विजिट वो किसके, किसने स्टार्ट किया था? डैनियल बैनोर ने, जो कि इसराइल के थे, इसराइलियन एक्सटेंशन एक्सपर्ट थे डैनियल बैनोर। डैनियल बैनोर ने T N V training and visit 1973 में स्टार्ट किया था। अब ट्रेनिंग एंड विजिट ये क्या होता है? तो ट्रेनिंग जो एस एम एस होते हैं, सब्जेक्ट मैटर स्पेशलिस्ट, ठीक है, इनसे extension worker, extension worker means R E O, extension worker means क्या, RAEO। ये जो आर ई ओज है या फिर जो एक्सटेंशन जो वर्कर्स हैं वो S M S subject matter specialist जो कि कहाँ होते हैं, के वी के में, उनके द्वारा इन, एक्सटेंशन वर्कर्स को ट्रेनिंग दी जाती है, टेक्निकल नॉलेज दिया जाता है। देन फिर जो नॉलेज एक्सटेंशन वर्कर्स ने एस एम एस से लिया है वो नॉलेज को वो कहाँ गाँव में स्प्रेड करते हैं, विजिट करके, विजिट करते हैं farmers to the visit to the farmers for transfer of knowledge obtain to the training. Training में जो नॉलेज लिया रहता है वो, अ, एक्सटेंशन वर्कर किसे देते हैं, फार्मर्स को। तो ट्रेनिंग, ट्रेनिंग में एस एम एस से एक्सटेंशन वर्कर ट्रेनिंग लेते हैं, देन विजिट, जब वो गांव जाते हैं तो अपने नॉलेज को फार्मर्स तक स्प्रेड करते हैं। तो ये ट्रेनिंग एंड विजिट सिस्टम है। और अपने यहाँ ट्रेनिंग एंड विजिट इंडिया में 1974 में Rajasthan canal and canal and Chambal command area MP में स्टार्ट हुआ था। नेक्स्ट है अपना lab to land. Lab to land programme कब स्टार्ट हुआ था? 1979 में, आईसीआर के गोल्डन जुबली पे। ये वाला क्वेश्चन भी कई बार पूछते हैं कि कौन सा प्रोग्राम है जो आईसीआर की गोल्डन जुबली पे स्टार्ट किया गया था, तो कौन सा लैब टू लैंड प्रोग्राम कब स्टार्ट किया था? 1979 में। इसका टारगेट क्या था? स्मॉल मार्जिनल एंड लैंडलेस जो एग्रीकल्चर लेबर्स हैं जो एससी या एसटी के अंदर आते हैं वो इन, इनके टारगेटेड ग्रुप्स थे। और इसका ऑब्जेक्टिव क्या था? To, to program, to program intended to improve the economic condition of targeted groups. जो स्मॉल मार्जिनल या लैंडलेस जो एग्रीकल्चर लेबर्स हैं एस सी एस टी के, उनकी इकोनॉमिक कंडीशंस को इम्प्रूव करना, ट्रांसफ़र ऑफ इम्प्रूव्ड टेक्नोलॉजी के through developed by agriculture universities and research institute. Next है अपना कृषि विज्ञान केंद्र के वी के। इससे तो आप सभी परिचित होंगे ही के वी के से। तो के वी के जो है ये जो है के वी के 1974 में स्टार्ट हुआ था। और कौन सी कमेटी ने स्टार्ट किया था? मोहन सिंह मेहता कमेटी जो थी आई आई सी आर के द्वारा स्टार्ट किया था 1974 में। बट कमेटी कौन सी थी? मोहन सिंह मेहता कमेटी के वी के के लिए अपॉइंट की गई थी। तो, के वी के जो है वो फर्स्ट 1970 1974 में फर्स्ट के वी के आई सी आर के द्वारा स्टार्ट किया गया था। मोहन सिंह मेहता कमेटी अपॉइंट की थी के वी के के लिए। और फर्स्ट अगर के वी के की बात करें कि फर्स्ट के वी के कहाँ बना था, तो पौंडीचेरी, पौंडीचेरी में बना था 1974 में ही। ये वाला क्वेश्चन भी कई बार आता है कि फर्स्ट के वी के कहाँ स्टेब्लिश हुआ था, तो पौंडीचेरी में। कब? 1974 में। और के वी के का जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो क्या है? ट्रेनिंग कराना, वोकेशनल ट्रेनिंग कराना। ये क्वेश्चन आया था एग्जाम में कि के वी के का मेन जो ऑब्जेक्टिव है वो क्या है? इम्पार्ट ट्रेनिंग या वोकेशनल ट्रेनिंग कराना। और जैसे विलेज, जो in the village to the people according to their needs, कि वहाँ पर उनकी नीड क्या है उसके अकॉर्डिंग ट्रेनिंग कराना। जैसे एनिमल हस्बेंड्री की training, fisheries, horticulture, agriculture engineering, home science, ये, ये इसका मेन ऑब्जेक्टिव है। और the credit of the success K V K, K V K की सक्सेस का जो क्रेडिट है वो किसे जाता है? डॉक्टर चंद्रिका प्रसाद को। डॉक्टर चंद्रिका प्रसाद को के वी के का, के वी के की सक्सेस का क्रेडिट दिया जाता है। और एट प्रेजेंट अपने इंडिया में कितने के वी के हैं? 731 के वी के स्टेब्लिश्ड है अपने एट प्रेजेंट अपने इंडिया में 731 के वी के है। अब अपन पढ़ेंगे कुछ टर्म्स, जैसे डेमोक्रेसी क्या होता है, डिसेंट्रलाइजेशन क्या होता है, डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन क्या होता है। तो फर्स्ट होता है डेमोक्रेसी। डेमोक्रेसी जो वर्ड है वो एक ग्रीक वर्ड से मिलकर बनाता है। Cracy means rule and demos means the people, लोगों का राज, ठीक। Hence democracy means the governance of the people, by the people and for the people. Democracy क्या है? लोगों का, लोगों के द्वारा और लोगों के लिए। The emphasis on the people. तो डेमोक्रेसी मीन्स जहाँ पर जनता का ही राज हो, इन शॉर्ट इसमें कह सकते हैं लोगों का, लोगों के द्वारा, लोगों के लिए। Decentralization means distribution of function and powers from central authority to local and regional authority. तो डिसेंट्रलाइजेशन क्या होता है? जो पावर्स है उसको टुकड़ों में बांट देना। जैसे पीएम है तो पीएम तो पर्टिकुलर गांव में जाकर हर एक की प्रॉब्लम नहीं सुनेगा ना, तो उसने क्या बनाया? सरपंच। तो ऐसे पावर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर देना, गांव लेवल पे सरपंच होते हैं, फिर विधायक, सांसद, ये सारी, तो पावर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर देना, वो कहलाता है डिसेंट्रलाइजेशन। तो डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन मीन्स क्या होता है? Government which has derived its authority from the people redistribute it to same extent to people for decision and action at local level. तो क्या है, लोकल लेवल पे ही गवर्नमेंट बना देना।
और पढ़ेंगे पंचायती राज। पंचायती राज जो है, पंचायती राज जो सिस्टम है वो क्या है? डेमोक्रेटिक लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है, जिससे क्या हो? Discharging developmental municipal and regulatory function. और ये बेसिकली क्या है? डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन की ही प्रोसेस है पंचायती राज। पंचायती राज का मतलब क्या होता है? सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट, गवर्नमेंट का सिस्टम। और फर्स्ट टाइम जो पंचायती राज है वो कहाँ शुरू किया गया था? नागौर डिस्ट्रिक्ट राजस्थान में। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछते हैं कि फर्स्ट टाइम पंचायती राज कहाँ स्टार्ट किया गया था? नागौर डिस्ट्रिक्ट राजस्थान में। कब शुरू किया गया था? 1959 में। और ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल को नेशनल पंचायती राज डे सेलिब्रेट किया जाता है। कब? ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल को नेशनल पंचायती राज डे सेलिब्रेट किया जाता है। और बलवंत राय मेहता जो कमेटी है उन्होंने रिकमेंडेड किया था पंचायती राज सिस्टम को इंडिया में। किनने? बलवंत राय मेहता कमेटी के द्वारा रिकमेंडेड किया गया था। बलवंत राय मेहता कमेटी के द्वारा पंचायती राज सिस्टम को रिकमेंडेड किया गया था। <clears throat> तो जो लोकल लेवल पे जो गवर्नमेंट होती है, सरपंच, पंच, वो सब क्या है? पंचायती राज के अंडर में ही आते हैं। पंचायती राज जो है वो थ्री टायर्स में होती है। फर्स्ट होता है अपना ग्राम पंचायत, जो कि बेसिक और फॉर्मल डेमोक्रेटिक ऑर्गेनाइजेशन होता है, प्राइमरी लोकल यूनिट होता है। और यहाँ पे it is a cabinet of the village leaders, जो लोग गाँव के ही जो लीडर्स होते हैं वही उसके कैबिनेट्स होते हैं। अ विलेज और group of villages is the jurisdiction of gram panchayat. तो एक विलेज या दो तीन विलेज का जो ग्रुप होता है उन्हीं के पास पावर होती है जूरिस्डिक्शन की। तो उसमें क्या होता है, पंच होते हैं, सरपंच होते हैं, तो वो सारी चीज़ क्या है, लोकल लेवल पे जो गवर्नमेंट होती है वो क्या कहलाती है, ग्राम पंचायत। सेकंड होती है panchayat samiti। This is, this is a second tier above the gram panchayat. Gram panchayat के ऊपर वाली जो सेकंड स्टेज होती है वो क्या होती है, पंचायत समिति, और ये जिला परिषद के नीचे होती है। कह सकते हैं ब्लॉक लेवल पे जो होती है वो पंचायत समिति होती है। इंटरमीडिएट और मिडिल टायर होता है एडमिनिस्ट्रेशन का ब्लॉक लेवल पर। The jurisdiction of panchayat samiti is taluka और ब्लॉक एरिया। जो जूरिस्डिक्शन होता है पंचायत समिति का वो तालुका और ब्लॉक एरिया पर, ब्लॉक एरिया पर होता है। The tenure of the panchayat samiti is of five year. Panchayat samiti का कार्य, कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? पाँच वर्ष का।
एंड थर्ड जो टायर होता है वो क्या कहलाता है? जिला परिषद, जो कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पर फंक्शन करता है। It works as advisory body for block, ये ब्लॉक की advisory body as a work करता है। It, it approves budget and plan of blocks, जो ब्लॉक है उसके बजट और प्लान को अप्रूव करता है और अलॉट करता है ब्लॉक को फंड, उसकी जो स्कीम्स चल रही है या किसी चीज़ के लिए उसको फंड चाहिए तो वो सारी चीज़ अलॉट करता है कौन? जिला परिषद। नेक्स्ट है अपना C D P. C D P मतलब community development programme. C D P कब स्टार्ट हुआ था? 2 अक्टूबर 1952। और इसका एम क्या था कि जो क-, पूरी कम्युनिटी है उसका डेवलपमेंट करना। तो C D P community development programme जो कि कब स्टार्ट हुआ था? 2 अक्टूबर 1952 को स्टार्ट हुआ था। नेक्स्ट है अपना N E S, N E S national extension service. National extension service जो है ये due to success of community development project, जो सी डी पी है वो जब सक्सेस हो गया था तो उसके बाद क्या स्टार्ट किया गया था? National extension service. People demanded more C D P. जब सी डी पी सक्सेस हो गया तो लोगों ने और ज़्यादा सी डी पी की डिमांड की, कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट की। तब क्या स्टार्ट किया गया था? N E S, N E S next national extension service. कब स्टार्ट किया गया था? 2 अक्टूबर 1953 में। और a block is a unit of planning and development. Development, planning और डेवलपमेंट के जो यूनिट है वो क्या है? ब्लॉक, ब्लॉक लेवल। तो यहाँ पर हमारे जो एक्सटेंशन से रिलेटेड जो भी प्रोग्राम्स या जो भी प्रोजेक्ट है वो फिनिश होते हैं और साथ ही साथ हमारा एक्सटेंशन जो सब्जेक्ट है वो भी फिनिश होता है। और इसमें जो है ये जो प्रोग्राम्स है, स्कीम्स है, इसमें आपको ईयर बहुत अच्छे से याद रखना है कि कौन सा प्रोग्राम किस ईयर में स्टार्ट हुआ है। उसके फंक्शन अगर थोड़े नहीं भी आते तो चल जाएंगे, क्योंकि एग्ज़ाम में फंक्शन के रिगार्डिंग इतने क्वेश्चंस नहीं आते, बट कब स्टार्ट हुआ, किस ईयर में स्टार्ट हुआ, किसके द्वारा स्टार्ट किया गया, ये चीज़ आपको बहुत अच्छे से याद रखनी। और मैं उम्मीद करूँगी कि आपको समझ में आया होगा। अगर किसी को भी कोई डाउट हो तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। Thank you so much.